Hello and welcome to Quant Study. This is Sheikh Arshi. आज मैं आपके लिए लाई हूँ expected questions on reasoning. Class fourth का एग्ज़ाम कुछ ही दिनों में होने वाला है और अभी तक आपने बहुत मेहनत की होगी। सो, अब time है इन दिनों आप अपनी स्पीड को थोड़ा बूस्टअप करें, क्योंकि एग्ज़ाम में नॉलेज के साथ साथ स्पीड भी होनी चाहिए। सो, आज का जो वीडियो है इसमें मैंने रीजनिंग टॉपिक पे क्वेश्चंस लाए आपके लिए। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। आप इनको सॉल्व कीजिएगा, आंसर दीजिएगा और वीडियो के एंड पे स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में नीचे ज़रूर लिखिएगा और सिंसियरली लिखिएगा। फाइन, सो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सो पहला क्वेश्चन है कंप्लीट द एनालॉजी। ये एनालॉजी भी क्वेश्चन है। Okay, architect is to building, sculptor is to what. आपको बताना है कि यहाँ पे क्या आएगा। इस रिलेशन को देखकर आपको बताना है यहाँ पे क्या आएगा। सो, आपने अपना आंसर दे दिया। Okay, so the right answer is statue. देखो आर्किटेक्ट बिल्डिंग बनाता है, स्कल्पचर जो होता है वो क्या बनाता है, वो स्टैचू बनाता है, राइट। ओके, आगे चलते हैं। The second question we are having is select the pair having same relation as. अब आपको इनमें से वो पेयर सेलेक्ट करना है। अभी आपको सिर्फ एक वर्ड सेलेक्ट करना था। ओके, अब आपको पूरा पेयर सेलेक्ट करना है। इस पेयर को देखकर जैसा पेटल का फ्लावर के साथ रिलेशन है, आपको बताना है इन वाले ऑप्शंस में कौन सा ऑप्शन ऐसा ही रिलेशन डिपिक्ट करता है। So the right answer here is, देखो पेटल जो है फ्लावर का पार्ट है, राइट। अगर इन ऑप्शंस में देखिए B is the correct answer, क्योंकि साल्ट एंड पेपर अलग अलग है, पपी एंड डॉग अलग है, सैंडल एंड शूज़ अलग है, but tyre is a part of bicycle, right. आपने भी यही आंसर दिया था। ओके, चलो आगे चलते हैं। Third question we have is apple is to fruit is to supermarket, novel is to book is to what. आपको अभी अब आपको इन तीन में देखना है रिलेशन। ऊपर वाला देखकर आपको बोलना है कि नीचे वाले में क्या आएगा। Fine, okay, apple, fruit and supermarket, how are they related. इसी हिसाब से आपको नॉवल, बुक और तीसरा क्या आएगा। So the right answer is option B, book store. Okay, apple जो है फ्रूट है, सुपर मार्केट में बिकता है, नॉवल बुक है और बुक स्टोर में बिकती है, राइट। ओके, आगे चलते हैं। Choose the odd one out. यहाँ पे आपको इनमें से ऑड देखना है। देखो आप यहाँ पे स्क्रीन पॉज कर सकते हो, अच्छे से जो लॉजिक आपको लगाना है वो लगाकर आंसर देख सकते हो। फाइन, सो आपने स्क्रीन पॉज किया होगा और आंसर दिया होगा। अब अपना आंसर मैच कीजिए। देखो जब ऐसे क्वेश्चंस हमारे पास आए तब क्या करना चाहिए, सबसे पहले हम इनको वॉवल और कॉन्सोनेंट वाला लॉजिक लगाते हैं, बट यहाँ पे ये चारों कॉन्सोनेंट्स है। ओके, और जब ऐसा हो जाए उसके बाद क्या इनको नंबर्स में कन्वर्ट कर दो। ओके, आपको पता है हम ए टू जेड जब लिखते हैं, ए को वन देते हैं, जेड को या जी को ट्वेंटी सिक्स देते हैं, राइट। तो उस हिसाब से हम इनके यहाँ पे इनको नंबरिंग देंगे। ओके, तो यहाँ पे अगर हम देखें के का नंबर इलेवन है, राइट। एच का नंबर हमारे पास, एच का जो नंबर होता है ए बी सी डी में, अगर हम देखें एच हमारे पास एट नंबर पे आता है, फाइन। एस का नंबर नाइनटीन होता है एंड जी का नंबर हमारे पास सेवन होता है। ओके, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ये सब ऑड है सिवाय एच के, एच इवन है, एट इवन है, बाकी सब ऑड है। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन बी फाइन। तो आगे चलते हैं, choose the odd one out. यहाँ पे भी बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, आपको इनमें से जो ऑड पेयर है उसको करना है। फिर से स्क्रीन पॉज कीजिए, अपना आंसर दीजिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि आंसर क्या है। फाइन, सो तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे भी पहले नंबर लॉजिक ही लगाते हैं। तो सी का नंबर थ्री होता है, ओके, एंड एक्स का नंबर हमारे पास होता है ट्वेंटी फोर, ई का नंबर हमारे पास फाइव होता है एंड वी का नंबर ट्वेंटी टू, ओके, एच का नंबर एट होता है, एस का नाइनटीन होता है, के का नंबर हमारे पास इलेवन होता है एंड क्यू का सेवनटीन होता है। ओके, नंबर लिखने के बाद अगर हम देखें, हम अगर इन सब पेयर्स को प्लस करते, okay, this is twenty seven, this is twenty seven, this is twenty seven, but this is twenty eight. Okay, ये वाला जो ऑप्शन है ये ट्वेंटी एट है, तो दैट मीन्स डी ऑप्शन जो है वो ऑड है। फाइन, इस क्वेश्चन को आप और एक तरीके से भी कर सकते थे। आ, अगर हम ए बी सी डी ऐसे लिख दें, ओके, जेड तक, नो सॉरी जेड तक नहीं, एम तक, and then N O P Q R ऐसे करके, सॉरी यहाँ पे स्पेस नहीं है, तो मैं आपको बताती हूँ दूसरा तरीका क्या है कि आप ए टू एम लिखिए एंड एन टू जी लिखिए, फाइन। और उसके बाद आप इनको जब ऐसे देखेंगे, sorry this is B, this is Y, this is X, this is C, C के साथ एक्स आएगा, ई के साथ वी आएगा, एस के साथ एच आएगा, बट के के साथ क्यू नहीं आएगा। Fine, so D is the right answer. तो आगे चलते हैं, फिर से select the odd one out, इनमें से जो ऑड है आप उसको आउट कर दीजिए।
आप स्क्रीन पॉज करके सोच सकते हैं आंसर। सो चलिए देखते हैं। Car wheel, okay, wheel car का एक पार्ट है, ओके, फ्लावर प्लांट का एक पार्ट है, राइट। सोफा चेयर का पार्ट नहीं है, आई फेस का पार्ट है। So odd, C option is the right answer. Okay, आगे चलते हैं। ओके, नाउ दिस इज, ये रिलेशनशिप बेस्ड है। Okay, pointing to a boy, Suresh said, he is the son of the only son of my mother. How is Suresh related to that boy? Screen pause कीजिए, सोचिए, एक बार कीजिए ये क्वेश्चन, अपना आंसर दीजिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ उसका आंसर क्या है। ओके, सो देखो यहाँ पे बात हो रही थी सुरेश की, राइट। सुरेश ने एक लड़के को की तरफ देखकर कहा कि ये जो लड़का है, he is son of, he is son of my mother. किसकी मदर? सुरेश की मदर। तो ओके, यहाँ पे लिखते हैं सुरेश की मदर का वो ओनली सन, इकलौता बेटा है। ओके, सो देखो माय मदर यानी सुरेश, सुरेश की माँ, okay, only son of my mother, Suresh की माँ का इकलौता बेटा कौन होगा? सुरेश ही होगा। तो इस पूरे को हम सुरेश से रिप्लेस कर सकते हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये only son of my mother है ना, इसको काट के वहाँ पे सुरेश लिखेंगे। ओके, उसके बाद फिर से क्वेश्चन को पढ़ते हैं। He is the only, he is the son of Suresh. अब वो क्या है? वो सुरेश का बेटा है। तो हमें बोलना है सुरेश, सुरेश इसका क्या है? फादर, राइट। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर था फादर। आगे बढ़ते हैं। A is the brother of B. Okay, A B का भाई है, so sorry, B is the sister of C, C is the father of D, D how is D related to A? आप स्क्रीन पॉज कर सकते हैं और अपना आंसर दे सकते हैं। ओके, अब मैं आपको बताती हूँ इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। ओके, ए जो है बी का भाई है, okay, that means A plus, plus का मतलब होता है मेल एंड माइनस का मतलब होता है फीमेल। तो भाई है बी का, तो ठीक है, B is the sister of C, तो बी फीमेल है, ये सी की सिस्टर है। Okay, C is the father of D, C जो है ये डी का फादर है, तो हम वर्टिकल लाइन से इनका रिलेशनशिप दिखाएंगे क्योंकि अब जनरेशन चेंज हो रही है। How is D related to A, हमें बोलना है ए और डी कैसे रिलेटेड है। देखो ए इसका भाई है और ये इसका भाई है, ये इसकी बहन है, that means ये इसका भाई है। ओके, ए जो है वो सी का भाई है। ओके, तो ये इसका बेटा हमें बोलना है ये इससे कैसे रिलेटेड है, ए इसका क्या लगता होगा, फाइन। अब देखो डी का हमें जेंडर नहीं पता है, डी सन भी हो सकता है और डॉटर भी, मेल भी हो सकती है और फीमेल भी हो सकती है। That means ये इस ए जो है ये जो डी है हमें बोलना वो इस ए का क्या लगता है, तो ये नेफ्यू भी हो सकता है और नीस भी हो सकती है, क्योंकि जेंडर नहीं बोला गया है ए और डी के। ए का तो हमें पता है ए उसका अंकल होगा, बट डी क्या है, डी और नेफ्यू भी हो सकती है और नीस भी हो सकती है। तो ऑप्शन अगर हम देखें ब्रदर, सिस्टर, नेफ्यू और कैन नॉट बी डिटरमाइंड, सो इसका आंसर डी आएगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, क्योंकि हमारे पास क्वेश्चन में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि हम बता सकें कि वो नेफ्यू ही है, क्योंकि वो नीस भी हो सकती है, राइट। ओके, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9, कंप्लीट द सीरीज। फिर से स्क्रीन पॉज कीजिए, अपना आंसर दीजिए, उसके बाद मैं आंसर डिस्कस करूँगी। Okay, so the right answer here it is, देखो 36 यहाँ पे माइनस टू हुआ है तो 34 आया है, उसके बाद माइनस फोर हुआ है तो 30 माइनस टू हुआ है, 24 माइनस फोर हुआ है तो ट्वेंटी, सॉरी, 28 को माइनस फोर हुआ तो 24। देखो 2 4 2 4, अब कितना माइनस होगा, माइनस टू होगा, that means 22। B option is the correct answer. चलो आगे चलते हैं। Which of the following, okay this is a question on Venn diagram. आपको बताना है पिजन, बर्ड एंड डॉग पे कौन सा रिलेशनशिप किस वाले ऑप्शन में दिया गया है। स्क्रीन पॉज करके आप सोच सकते हो आंसर। तो चलिए देखो, हमें bird, pigeon and dog, bird जो है उसमें पिजन आएगा, ओके, क्योंकि पिजन बर्ड है, एंड डॉग का इनसे कोई रिलेशन नहीं है, डॉग अलग है। सो कुछ ऐसी बनेगी Venn di-, Venn diagram and D is the correct answer. Okay, आगे चलते हैं। डायरेक्शन पे क्वेश्चन है। Shobha walks 20 kilometer east and then turns left and walks another 15 meters. Then she turns right and walks twenty me-, 25 meters. Finally, she takes another right turn and walks 15 meter. How far she is from the starting point? Screen pause कीजिए, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और अपना आंसर दीजिए। ओके, यहाँ पे सबसे पहले शोभा ईस्ट की तरफ, डायरेक्शंस पहले आप बना दिया कीजिए, north, south, east and west. तो शोभा पहले 20 किलोमीटर्स ईस्ट चली है, okay, then she turns left. अब यहाँ इस पॉइंट पर उसने लेफ्ट लिया है, ओके, इस पॉइंट पर अगर हम ईस्ट पर इस पॉइंट पे आके अगर हम लेफ्ट ले, दैट मीन्स ऊपर नॉर्थ की तरफ इस डायरेक्शन में हो गई है। मैं थोड़ा नीचे ही बना देती हूँ, ओके, ऐसे पहले 20, उसके बाद यहाँ पे उसने लेफ्ट लिया है 15, देन शी टर्न्स राइट, फिर यहाँ पे उसने फिर से राइट लिया है एंड 25 चली है, यहाँ पे आकर उसने अनदर राइट टर्न लिया है। ओके, ईस्ट पे आके फिर से उसने यहाँ पे आके अब राइट टर्न लिया है। राइट टर्न जब उसने लिया इस डायरेक्शन में फिर से 15, हमें बताना है कि स्टार्टिंग पॉइंट इस पॉइंट से इस पॉइंट तक उसने कितनी डिस्टेंस कवर की। So this is 20, this is 25, answer will be 35। Okay, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि हम यहाँ पे ये रैपिड फायर राउंड खेल रहे हैं। मैं बस आपको थोड़ा सा बताती हूँ कि आंसर कैसे आया, अदरवाइज़ ये क्वेश्चन आपके करने के लिए है। फाइन, इसलिए मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, मैं ऊपर ऊपर से बस आपको बता रही हूँ कि क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना था। ओके, फिर से डायरेक्ट, डायरेक्शन का क्वेश्चन है। Starting from his house, Mukesh goes 6 kilometers towards south and then takes a left turn to cover another 3 kilometers. Finally, he turns right and covers another 6 kilometers. In which direction is he from his house? Okay, Mukesh अपने घर से, मानो मुकेश का घर यहाँ पे है, ओके, तो वो घर से निकलता है 6 किलोमीटर साउथ। ओके, उसके बाद वो यहाँ पे लेफ़्ट टर्न लेता है, यहाँ पे लेफ़्ट टर्न ऐसा 3 किलोमीटर चलता है। ओके, डायग्राम को थोड़ा साइड में बनाते हैं। This was 6, this was 3। उसके बाद वो फिर से यहाँ पे राइट टर्न और फिर से 6 किलोमीटर चलता है। इसमें हमें डायरेक्शन पूछी गई है, ओके, डिस्टेंस नहीं पूछी गई है। आपको बताना है अब मुकेश इस पॉइंट पर है और ये उसका घर था, इस घर से वो किस डायरेक्शन में है। जब ऐसा क्वेश्चन आए तो जिस पॉइंट से आपको डायरेक्शन देखनी है वहाँ पे आप डायरेक्शन लाइन बना दो। ओके, यहाँ पे मैं बना देती हूँ। This will be north, south, east and west. तो ये वाला आपको देखना है, ये कहाँ पे आ रहा है, साउथ ईस्ट में। So B is the correct answer, south east. तो आगे चलते हैं। Question number 13, in the following figure triangle represents girls. Triangle का मतलब गर्ल्स है, squares players and circle coach. Circle जो है इसका मतलब कोच है एंड स्क्वायर जो है इसका मतलब है प्लेयर्स। आपको बोलना है इनमें से कौन सा पार्ट है that represents girls who are players but not coach. Screen को पॉज करके आंसर दीजिए। ओके, तो इस time हमें देखना है सबसे पहले रिप्रेजेंट गर्ल्स, गर्ल्स कहाँ पे है, ट्राइंगल में, तो हमारा आंसर यहाँ कहीं है। ओके, हु आर प्लेयर्स, उसके बाद प्लेयर्स स्क्वायर, तो दैट मीन्स ट्राइंगल और स्क्वायर का कॉमन पोर्शन, लेकिन उसके बाद और बट नॉट कोच, कोच नहीं होना चाहिए, सो आर वाला पोर्शन निकाल कर निकाल देता है। So the correct answer is Q. Okay, आगे चलते हैं। ओके, फिर से सेम क्वेश्चन है बट इस बार आपको क्या करना है, players that are girls as well as coach, जो गर्ल्स भी है और कोच भी है। ओके, प्लेयर्स भी होने चाहिए, गर्ल्स भी होने चाहिए और कोच भी होने चाहिए। गर्ल्स तो ट्राइंगल से है। ओके, स्क्रीन को पॉज करके आंसर दीजिए।
सो यहाँ पे अगर हम देखें जो हमारा राइट आंसर है दैट इज़, देखो ये वाला पोर्शन ये सिर्फ गर्ल्स का है, ओके, तो पी वाला नहीं है, हमारे पास तीन ही तो है, पी क्यू आर एस तो प्लेयर्स वाला, हम गर्ल्स की बात हो रही है, दैट आर गर्ल्स। प्लेयर्स भी होने चाहिए, ओके, प्लेयर्स कौन प्रेजेंट करता है स्क्वायर में, तो दैट मीन्स ये क्यू वाला पी कट गया। देन वो कोच भी होनी चाहिए, तो कोच यहाँ पे है, ओके, ये वाला जो पोर्शन है इसमें स्क्वायर भी है, यानी प्लेयर्स भी है, ट्राइंगल भी है, गर्ल भी है, सर्कल भी है, तो कोच भी है। So R is our right answer, C option R. चलिए आगे चलते हैं। कंप्लीट द फॉलोइंग सीरीज, फिर से नंबर सीरीज है, आपको, अ, देखना है कौन सा लॉजिक कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। स्क्रीन पॉज करके आंसर दीजिए। सो, अगर हम यहाँ पे देखें पैटर्न जो फॉलो हो रहा है that is three into two six, okay, and six plus two eight, multiply two sixteen plus two eighteen. अब क्या होगा, multiply two, that means eighteen multiply by two, that is thirty six, that is C part. Okay, आगे चलते हैं। If computer is called mouse, mouse is called keyboard, keyboard is called monitor and monitor is called CPU. Which of the following is used for typing? Okay, screen pause करके आप सोच सकते हैं आंसर। सो, हमें बोला टाइपिंग के लिए क्या यूज़ होता है, हमें पता है टाइपिंग किससे होती है, कीबोर्ड से होती है, राइट। बट कीबोर्ड का नाम क्या रखा गया है, monitor. So the right answer will be monitor, C option. So question number 17, if toy is coded as S M V, how is shop coded? Screen pause करके अपना आंसर लिखिए। ओके, यहाँ पे हमें पूछा गया है, okay, toy is coded as S M V. देखो टॉय को बोला गया है एस एम वी, तो यहाँ पे आपको रिलेशनशिप फाइंड करना है। देखो टी को माइनस वन हुआ है तो एस आया है, टी से एक स्टेप पीछे। ओ को माइनस टू हुआ है तो एम आया है, वाई को माइनस थ्री हुआ है तो वी आया है। ओके, अगर आप वाई से दो स्टेप, मतलब वाई से स्टार्ट करके तीन स्टेप पीछे चलोगे तो वी आएगा। दैट मीन जो पैटर्न फॉलो हुआ वो है minus one, minus two, then minus three, right. तो अब जो आपको डिकोड करना है उसमें भी आपको यही पैटर्न फॉलो करना है, यानी शॉप के लिए। ओके, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं ओके, तो हमें लिखना है शॉप, तो पहले माइनस वन करेंगे, minus two, minus three and minus four. S से एक पीछे जाएंगे तो आर, एच से दो जाएंगे तो एफ, ओ से तीन जाएंगे तो एल, पी से तीन जाएंगे तो L. So B option is the right answer. Okay, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। कहते हैं कोई लैंग्वेज है जिसमें कुछ कोड्स यूज़ हुआ है, मैंगोज और गुड उनके लिए सेवन फोर थ्री यूज़ हुआ, ईट गुड फूड उसके लिए सिक्स फाइव सेवन यूज़ हुआ, मैंगोज आर राइप उसके लिए नाइन थ्री फोर यूज़ हुआ। आपको बताना है कि राइप का जो इस वाले लास्ट वाला जो सेंटेंस दिया गया है, राइप का कोड क्या है। स्क्रीन पॉज करके अपना लॉजिक आप यूज़ कीजिए, आपको जो लॉजिक लगता है यहाँ पे यूज़ होगा और आंसर दीजिए। ओके, सो मैंग हमें राइप का बोलना, ओके राइप वाला वर्ड तीसरे में, अगर हमें मैंगोज आर का कोड पता चल जाए तो राइप जो बचेगा वो राइप का होगा। और ऊपर वाले दो सेंटेंसेस में अगर हम देखें तो पहले वाले में मैंगोज आर, ओके पहले वाले जो ऊपर वाला सेंटेंस है उसमें मैंगोज आर दिया हुआ है, तो यहाँ पे भी है, सो दैट इज़ सेवन फोर थ्री और नाइन थ्री फोर। इसमें दो वर्ड्स कॉमन है, वो है मैंगोज आर. ओके, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये दो कॉमन है, दैट मीन्स मैंगोज आर का कोड जो है वो थ्री फोर या फोर थ्री है। ओके, सो बचता क्या है राइप का, वो दैट मीन्स राइप जो है वो नाइन है और यहाँ पे good is seven. Okay, so ripe का जो आंसर है, कोड है, that is nine. So question number nineteen, identify the, okay यहाँ पे आपको ये पैटर्न कंप्लीट करना है, आप स्क्रीन पॉज करके आंसर दीजिए। सो अब हम करते हैं, देखो सबसे पहले हमें यहाँ पे बोलना है, यहाँ पे क्या आएगा। सबसे पहले ये स्ट्रेट लाइन ऐसे आ रही है, ये तो हर किसी में यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। इसमें हम ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हम एलिमिनेशन का यूज़ करते हैं। ओके, सो यहाँ पे कुछ भी एलिमिनेट नहीं हो रहा है। देन आप देखिए यहाँ पे जो है जब ये ऐसे आएगा देन ये इधर ये नीचे कॉर्नर पे टच नहीं होगा। ओके, सो इधर जहाँ जहाँ कॉर्नर पे ये टच कर रहा है वो एलिमिनेट, यहाँ कॉर्नर पे टच कर रहा है एलिमिनेट, ये भी एलिमिनेट। अब बचे थ्री एंड फोर। कॉर्नर पे टच करने के बाद वहाँ पे और कुछ भी नहीं है, राइट। इस साइड से ऐसी कोई लाइन वाइन नहीं है, दैट मीन्स ये भी eliminate. Four is the correct answer. Okay, तो लास्ट क्वेश्चन फिर से फिगर पे करना, आप स्क्रीन पॉज कीजिए, अपना आंसर दीजिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि क्या लॉजिक यूज़ हुआ है। एलिमिनेशन मेथड ही यूज़ कीजिएगा।
ओके, सो अगर हम देखें सबसे पहले एक क्रॉस बनना, एक लाइन है जो पूरी यहाँ तक आएगी। ओके, सो वो लाइन इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी, इसको कुछ भी एलिमिनेट नहीं हुआ। ओके, उसके बाद ये सर्कल कंप्लीट होगा। ओके, दैट मून टाइप है ये थोड़ा। सो पहला वाला एलिमिनेट क्योंकि ये नहीं हुआ। दूसरे वाले में देखिए, आ, मैं आपको पहले दिखाती हूँ, पहला वाला एलिमिनेट हो चुका है। दूसरे वाले में ये इसके थ्रू नहीं निकल रही है, जबकि अगर हम देखें यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी ये इसके बीच में से निकल रही है। सो ये एलिमिनेट हो गया। अब अच्छा थ्री एंड फोर, फोर में देखो ये पूरा ऐसे चलना चाहिए था, सो ये भी एलिमिनेट हो गया। So three is the correct answer. So ये थे सभी एम सी क्यूज़। आई होप आपने भी मेरे साथ किए होंगे, आपको भी आंसर्स आए होंगे। सो अब आप अपना जो स्कोर है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। So thank you everyone, all the best for your exam, good luck, rise and shine, bye.